हम खुलकर करेंगे, हम खुलकर करेंगे तेरे हर जुल्म की मुखालफत। तू वक्त की तख्तनशी है, मेरे मुल्क का खुदा नहीं। दिल्ली के सीमा पर जो किसान पूरे देश भर से पहुंचकर इकट्ठा होकर तीन काले कृषि कानूनों का विरोध कर रहा है, हर किसान से यही लफ्ज निकल रहा है, उसकी जुबान कह रही है कि चाहे जो होगा इस बार हम आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। क्योंकि जुमलों के सरताज ने एक बार वादा किया था कि 2022 तक किसानों की आमदनी दुगनी कर देंगे। समय सीमा नजदीक आ रही है, लेकिन वो पिटारा, खाली पिटारा लेकर फिर एक बार किसानों को ठगने निकले हैं, क्योंकि अब कह रहे हैं कि हमारी नीयत गंगा की तरह पवित्र है। जिस गंगा को साफ करने के लिए आपने सौ दिन मांगे थे, जिस गंगा को साफ करने के लिए आपने पांच साल मांगे थे, उस गंगा को आज तक साफ नहीं कर पाए। और अब गंगा की पवित्रता पर खुद अपनी नीयत का ठप्पा लगाने चाहते हैं। लेकिन याद रखिएगा, ये जो कृषि कानून लाए हैं ये दोबारा भारत को गुलामी की तरफ ले जाएगा, ये दोबारा भारत को कंपनी राज की तरफ ले जाएगा। शहीद भगत सिंह जिस पंजाब से आते हैं, उन भगत सिंह की बात कर रहा हूं जिन्होंने अपने खेत में बंदूकों की खेती करके भारत माता को बहुत छोटी सी उम्र में आज़ाद कराने का सपना देखा था। उसी भगत सिंह के पंजाब के लोगों को भारतीय जनता पार्टी का आईटी सेल और गोदी मीडिया, भांड मीडिया खालिस्तानी बता रहा है। लेकिन जब तमिलनाडु का किसान विरोध कर रहा था, पूरे देश भर के किसान आज आंदोलित हैं, लेकिन उन्हें टुकड़ों में बात करने की, टुकड़ों में बांटने की आदत पड़ गई है, इसलिए टुकड़े टुकड़े में बताया जा रहा है कि पंजाब का किसान ही आंदोलन क्यों कर रहा है। मैं बताता हूं, आइए मध्य प्रदेश के किसानों को बहुत बड़ा संकट है। सोलह सौ पचास रुपए का मक्का का समर्थन मूल्य वाला किसान आठ सौ नौ सौ रुपए में अपनी फसल को लुटवा देता है। उन्नीस सौ पचहत्तर रुपए समर्थन मूल्य फसल वाली गेहूं का किसान मध्य प्रदेश में चौदह सौ तेरह सौ रुपए में अपनी फसल मंडियों में लुटवा रहा है। मंडियां खत्म हो जाएगी तो किसान का मान सम्मान और अभिमान सब कुछ खत्म हो जाएगा। क्यों समर्थन मूल्य की गारंटी नहीं दे सकते? और ना भूतो ना भविष्यति, पीछे और आगे की बात मत कीजिए, मेरा वर्तमान बिगड़ रहा है और अगर वर्तमान बिगड़ गया तो भारत का भविष्य बिगड़ जाएगा। अन्नदाता आपके दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। नरेंद्र मोदी जी, सिंहासन के अहंकार से नीचे उतरिए और उस किसान से बात कीजिए, क्योंकि किसान जोर जोर से चिल्ला रहा है कि मैं आपके हर जुल्म का प्रतिकार करूंगा। और किसान कौम इस देश की आन बान और शान है, क्योंकि उन्हीं के बेटे जय जवान करके भारत की सीमाओं की रक्षा कर रहे हैं और वही किसान अन्नदाता पूरे देश का पेट पाल रहे हैं। इसलिए दो उद्योगपतियों का प्रेम छोड़िए और अपनी आवाम से प्रेम करिए, जिसका असली मस-, मक-, असली अर्थ जो है वो भारत है। और सही अर्थों में भारत माता की जय, जय जवान और जय किसान से ही होगी। जय हिंद।